हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आप लोगों से कल बताया था एक शॉर्ट वीडियो में कि आपका एग्ज़ाम 15 जुलाई तक होना मुश्किल है और उसका डिटेल का कारण नहीं दिया था, डिटेल रीज़न नहीं दिया था, जो मैं बोला था रात में दूंगा, बट रात में नहीं दे पाया। तो सुबह मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ और मैं बताना चाहता हूँ कि किन किन कारणों की वजह से आपका जो एग्ज़ाम है 15 जुलाई तक होना मुश्किल है। मैं मुश्किल वर्ड यूज़ कर रहा हूँ फ्रेंड्स, मैं बताऊँगा मुश्किल का मतलब क्या है, नहीं तो कुछ लोग इसको लेकर गाली देने लगेंगे। मैं जानता हूँ ना, रेलवे है या गवर्नमेंट है, क्या करती है कैसे करती है, मतलब उसको कोई भी ठिकाना नहीं होता, लेकिन मैं मुश्किल वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, भले यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है फिर भी ठीक है। तो मैं कुछ रीजंस बताता हूँ। जैसे कि सबसे पहले रीज़न हम बात करते हैं लॉकडाउन्स का। कई राज्यों में भी लॉकडाउन 15 जून तक है, कहीं 21 जून तक है। अभी आप तमिलनाडु में ही देख लीजिए, 21 जून तक लॉकडाउन है। अभी क्या है, साउदर्न इंडिया में कोविड सिचुएशन नॉर्मल नहीं हुआ है, तमिलनाडु और कर्नाटका की हालत ख़राब है, ठीक है। तो मुझे कर्नाटका नहीं मालूम कब तक है, शायद 15 जून तक ही है, लेकिन आपका तमिलनाडु में 21 जून तक बढ़ा दिया गया है और अभी उम्मीद है आगे और बढ़ते जाएगा। हमें लगता है पूरा जून ये लॉकडाउन में ही जाएगा, जितने भी मतलब राज्य में अभी मतलब कोरोना नॉर्मल नहीं हुआ है सरकारी आंकड़ों में भी, रियलिटी क्या है मैं नहीं जानता, ठीक है। तो अभी मुझे यही लगता है कि 30 जून तक, 28 जून तक तो लॉकडाउन चलेगा ही चलेगा। तो ये अलग मुद्दा है। अगर 28 जून तक लॉकडाउन चलता है तो इसके अकॉर्डिंग कहा जा सकता है कि 7 या 8 जुलाई से एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि रेलवे टाइम दे नहीं रहा है, 10 दिन के अंदर भी एग्ज़ाम करा सकता है। वैसे भी सेवन्थ फेज या फर्स्ट फेज तो है नहीं, अलग से बताने की ज़रूरत है, ठीक है। तो यहाँ कराया जा सकता है। वैसे बताना भी चाहिए क्योंकि एग्ज़ाम पोस्टपोन किया गया तो पहले से नोटिफाई करते रहे तो बहुत अच्छा रहता। अगर पोस्टपोन नहीं हुआ होता, लगातार एग्ज़ाम कराते जाता, तब 10 दिन पहले नोटिस देता, 8 दिन पहले नोटिस देता, कोई बड़ा इशू नहीं था, कोई बड़ा मैटर नहीं था। लेकिन एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिया गया है तो एक बार पहले से रेलवे को बता देना चाहिए कि हाँ, हम इस महीने से या फिर इस तारीख से एग्ज़ाम कराने जा रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है, रेलवे का पहले एक नियम था 2018 तक कि वो 45 दिन पहले नोटिस जारी करता था। 2018 तक क्या 2020 में भी ऐसा ही हुआ है, लेकिन केवल एनटीपीसी वैकेंसी में ऐसा हुआ है कि नोटिस नहीं दिया गया पहले से। आपको मालूम होगा उससे पहले जो 15 दिसंबर से वैकेंसी स्टार्ट हुई थी मिनिस्टर एंड एसोसिएटेड कैटेगरीज का, उसका 31 अक्टूबर को ही ऑफिशियल नोटिस आ गया था कि हाँ आपका एग्जाम 15 दिसंबर से कराया जाएगा, यानी करेक्ट 45 दिन पहले ही नोटिस आ गया था, जैसा कि रेलवे हमेशा करता है, हर एक वैकेंसी में करता है। और उस 31 अक्टूबर के ऑफिशियल नोटिस के बाद फिर 1 दिसंबर को और 3 दिसंबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस या फिर मीडिया इंटरेक्शन वगैरह किया गया था। तो मीडिया इंटरेक्शन की बातों को उतना विश्वास नहीं होता है क्योंकि ये मीडिया के लिए होता है, ये आपके लिए नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था कि उसका नोटिस दे दिया गया था, लेकिन एनटीपीसी का नोटिस नहीं दिया गया। अब क्यों नहीं दिया गया ये नहीं मालूम है, ठीक है। वैसे यही बात समझ में आती है कि वहाँ पे इन लोगों को कराने का मन नहीं था एग्जाम, आप लोगों को शुरू में बता रहा था। लेकिन जब मीडिया इंटरेक्शन में क्या हुआ कि इतनी बड़ी बात बोल दी कि हम 28 दिसंबर से एग्जाम कराएंगे, तो फिर क्या हुआ, ये लोग ट्रोल होने लगे ट्विटर पे, फेसबुक पे, यूट्यूब वगैरह हर जगह ट्रोल होने लगे। तो अचानक इनको क्या करना हुआ कि फिर RRB NTPC का फर्स्ट फेज स्टार्ट करना पड़ गया था अट्ठाईस दिसंबर से, और जिसे अगर चाहते इनके पूरी पहले से तैयारी रहती थी ये लोग 20 मार्च तक 15 मार्च तक आसानी से एनटीपीसी कंप्लीट करा सकते थे, क्योंकि कोविड सिचुएशन जो है अप्रैल मई में जाकर के फिर से ख़राब हुए हैं, ठीक है। लेकिन रीज़न क्या दिया जा रहा है मीडिया इंटरेक्शन में कि जैसे बोर्ड एग्जाम पोस्टपोन हो गया जो जून में होने वाली थी, इस वजह से मैंने रेलवे एग्जाम पोस्टपोन कर दिया। अरे भाई वो तो जून में मई में था ना, उनका डेट तो टल के मई जून तक आ गया था, आपका तो एग्जाम आपका मार्च में भी हो सकता था, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, ठीक है। कुछ लोग हमें गाली देते हैं, हमें कहते हैं कि तुम तो तब भी झूठ बोलते, तभी झूठ बोलते। फ्रेंड्स मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, जो रेलवे का रूल्स है, रेगुलेशंस है, उसकी जो पहले की लॉजिक है उसी बेस में बात करता हूँ। तो वहाँ पे यही चलता था कि 45 दिन पहले आपको नोटिफाई किया जाता था हमेशा। ये पहली वैकेंसी है RRB NTPC जिसमें आपको नोटिफाई नहीं किया गया 45 दिन पहले, ठीक है। और अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी डेट जोड़े तो मैं 27 दिन पहले हुआ था, जिसको लेकर के कोई कंफर्मेशन नहीं था। कंफर्मेशन इसलिए नहीं था कि अगर आप मीडिया इंटरेक्शन में बात कह रहे हैं तो आप ऑफिशियल नोटिस भी उसका जारी कर सकते हैं अगर आप श्योर हैं तो। लेकिन आप लोग खुद श्योर नहीं थे क्योंकि आपने कई कॉल रिकॉर्डिंग्स वगैरह सुने ही थे, वहाँ बताया जा रहा था कि अभी कंफर्मेशन नहीं, एक्सपेक्टेड है, कल बोला गया है, डेट्स आगे भी जा सकते हैं, ये हो सकते वो हो सकते हैं। तो इस वजह से मैं बोला था कि एग्जाम स्टार्ट नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो अलग मैटर है। अब यहाँ पे सेवन्थ फेज को लेकर के काफ़ी मतलब हल्ला हो रहा है कि जून में ही स्टार्ट हो जाएगा, जुलाई में हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ फ्रेंड्स, मैं लॉकडाउन का एक रीज़न दे ही दिया हूँ कि अभी लॉकडाउन मुझे लगता है कि 28 जून तक कम से कम चलने वाले हैं, क्योंकि तमिलनाडु में 21 जून तक है। और मैं बता दूं फ्रेंड्स, अगर देश के किसी भी राज्य में लॉकडाउन लगा हुआ है तो फिर एग्ज़ाम होना मुश्किल है। मुश्किल इसलिए है क्योंकि ये आरआरबी एग्जाम करा रहा है। आरआरबी जब भी एग्जाम कराता है तो ऑल इंडिया एक साथ कराता है, यानी पैन इंडिया एग्जाम कराता है। अगर आरआरसी कराता है तो हर एक आरआरसी एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होता है, अपने अपने आरआरसी में लोग अलग अलग एग्जाम करा सकते थे। और अगर ऐसे SSC की हम बात करें तो SSC का भी रीजन वाइज बटा हुआ है, एनआर अलग है, सीआर अलग है। तो वहाँ पे क्या होता है, अगर किसी एक रीजन में कोई इशू है दूसरा रीजन अपना एग्जाम करा सकता है, ऐसा SSC में होता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ फ्रेंड्स कि यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल है। मुश्किल वर्ड क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आप जानते हैं कि ये ऐसी गवर्नमेंट है किसी की भी बात नहीं मानती है, और रेलवे भी ऐसा ही कर रहा है, रेल मंत्री साहब ऐसा ही कर रहे हैं, चेयरमैन साहब ऐसा ही कर रहे हैं, किसी की बात किसी की लॉजिक नहीं मानते हैं, अपनी मनमानी कुछ भी कर सकते हैं। जब पिछला एग्जाम ऐसे ही स्टार्ट होता मनमानी तरीके से ही स्टार्ट हुआ था, जब ट्रोल होने लगे तो अचानक ही स्टार्ट हो गया, उससे पहले कोई जानकारी नहीं थी कि हाँ एग्जाम हम स्टार्ट करने वाले हैं अट्ठाईस दिसंबर से। इन्होंने कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी किया, ना तो अक्टूबर ना तो नवंबर में, ठीक है, और ना ही दिसंबर में। सत्रह दिसंबर को डायरेक्ट डेट शीट आ रहा है कि आपका अट्ठाईस दिसंबर से इनका इनका एग्जाम है, तो मतलब ऐसे हो गया था अचानक, ये डायरेक्टली डिक्टेटरशिप ही कहा जाएगा, ठीक है। तो ये मुद्दा अभी क्या है, अभी लॉकडाउन का है, लेकिन मैं एक नोटिस में मैं नोटिस कह रहा हूँ, मैं एक ऑर्डर की बात कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है, ठीक है, जो डायरेक्टली इस एग्जाम को लेकर के नहीं है, बट इसको इससे जोड़ के देखा जा सकता है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को इस तरीके से बोला, इस तरीके से पेश किया है, तो इसे समझा जा सकता है। लेकिन फिर भी मैं यहाँ वर्ड मुश्किल यूज़ कर रहा हूँ। मुश्किल का मतलब यही है कि कुछ भी हो सकता है, मैं कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है, नहीं तो फिर आप लोग मेरे बात का गलत मतलब निकालेंगे, फिर मुझे गाली देंगे। मैं मुश्किल बोल रहा हूँ, अभी रीज़न दे रहा हूँ क्यों, ठीक है। तो ये देखिए, तो सुप्रीम कोर्ट ने I N I C E T परीक्षा एक महीने के लिए टाली। इसमें क्या लिखा हुआ है, ये परसों का न्यूज़ मतलब कल के न्यूज़पेपर में निकला हुआ था। तो नई दिल्ली, सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स द्वारा 16 जून को आयोजित की जाने वाली I N I C E T परीक्षा को एक महीने के लिए टालने का आदेश दिया है। कोरोना महामारी के मद्देनज़र शीर्ष अदालत ने यह निर्णय लिया। तो देखा जा रहा है रीजन क्या दिया जा रहा है, कोरोना महामारी और कुछ नहीं, ठीक है। जस्टिस इंदिरा बनर्जी और जस्टिस एम आर शाह की पीठ ने 16 जून को परीक्षा कराने के एम्स के फैसले को मनमाना करार देते हुए इसे एक महीने के बाद किसी भी तारीख को आयोजित करने को कहा है। एम्स के वकील दुष्यंत पराशर ने कहा, इस परीक्षा इस परीक्षा को कराना जरूरी, यहाँ मिसप्रिंट यहाँ पे, इस परीक्षा के बाद को होना चाहिए, इस परीक्षा को कराना जरूरी है, इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। पराशर ने उस आदेश का भी हवाला दिया इसमें कहा गया था कि परीक्षाएं चलती रहनी चाहिए। हालांकि पीठ ने एम्स की दलीलों को नकारते हुए कहा, प्रथम दृष्टया हमारा मानना है कि I N I C E T परीक्षा दो हज़ार इक्कीस को कम से कम एक महीने के लिए स्थगित किया जाना चाहिए। कम से कम एक महीने क्या मतलब, जब सोलह जून है तो सोलह जुलाई से बाद होना चाहिए, तो मैं मैं पंद्रह जुलाई मान के चल रहा हूँ, ठीक है। कम से कम एक महीने के लिए स्थगित किया जाना चाहिए। दिल्ली में भले ही कोरोना की स्थिति में सुधार है, लेकिन देश के कई हिस्सों में स्थिति अब भी खराब है। साफ साफ कहा जा रहा है, दिल्ली में भले ही कोरोना की स्थिति में सुधार है, लेकिन देश के कई हिस्सों में स्थिति अब भी खराब है, क्योंकि ये भी ऑल इंडिया एग्जाम है, नेशनल लेवल एग्जाम है, इसलिए ऐसा बात किया जा रहा है। पीठ ने हालांकि सुनवाई की शुरुआत में कहा था कि संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत इस तरह की याचिकाओं पर कैसे विचार किया जा सकता है, परीक्षाएं कराना नीतिगत मामला है, ऐसे में दखल कैसे दिया सकता है। कहा जा रहा है कि हमें दखल नहीं देना चाहिए, विचार नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी यहाँ करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि जो एजेंसीज वगैरह हैं, जो डिपार्टमेंट वगैरह हैं, वो एग्ज़ाम कराने पे एकदम मतलब उतारू हो गए, मनमाना काम कर रहे, इस वजह से जो है सुप्रीम कोर्ट को बोलना पड़ रहा है। तो मैं इसी बेस से बोल रहा हूँ फ्रेंड्स कि अगर इस ऑर्डर को देखा जाए तो आपका कोई भी एग्ज़ाम अभी स्टार्ट होना नहीं चाहिए, ठीक है। बट रेलवे है, क्या करता है क्या नहीं करता है कोई नहीं जानता है, इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आप लोग प्रिपरेशन करते रहें, ठीक है। अगर आप प्रिपरेशन करते रहेंगे तो ही आप फ़ायदे में रहेंगे, मैं हमेशा ये बात कह रहा हूँ। और अगर केवल एग्ज़ाम डेट्स एग्ज़ाम डेट्स चिल्लाएंगे तो फिर आप ही के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, ठीक है। तो अगर पंद्रह जुलाई के आसपास एग्ज़ाम स्टार्ट होता है तो वो एन टी पी सी का भी होगा, क्योंकि अभी आपको मालूम है कि सॉरी फ्रेंड्स, थंबनेल में ऊपर इलाहाबाद हाईकोर्ट वैकेंसी लिखा गया है, ठीक है, इसे मैं चेंज कर दूंगा थंबनेल में। तो अभी क्या है कि आ, मतलब कि अगर पंद्रह जुलाई से बात किया जाए तो आपका एन टी पी सी स्टार्ट हो सकता है एन टी पंद्रह जुलाई के आसपास, लेकिन ग्रुप डी का एग्ज़ाम उसके बाद होगा। अब उसके बाद देखिए लोग नोटिफाई करते हैं कि नहीं करते हैं, ये इन लोग का आपसी मामला है, लेकिन पहले तो एन टी पी सी होगा ये श्योर है, उसके बाद ही ग्रुप डी हो पाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। थंबनेल पर आप ध्यान मत दीजिएगा, ऊपर मैंने ध्यान नहीं दिया, चेंज नहीं हुआ है। मैं फिर से सॉरी उसके लिए बोलता हूँ, जो ऊपर थंबनेल रहेगा वीडियो के लिए उस पर मैं चेंज कर दूंगा, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।